नमस्कार दोस्तों, मैं हूं pulkit mohan singla। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम इस विषय में बात करेंगे कि अपने शरीर पे अपने पितरों की सवारी लेना। बहुत लोग इस चीज़ में इंटरेस्टेड होते हैं, बहुत लोग सोचते हैं कि अगर उनके पितर उनके शरीर पे आने लगे, उनकी सवारी वो लेने लगे तो कहीं ना कहीं उनको फ़ायदा होगा, वो हर तरीके के तंत्र मंत्र ऊपरी बाधा से बचे रहेंगे और लोक कल्याण कर पाएंगे। यानी यूँ कह लीजिए कि पैरानॉर्मल फील्ड में आने के लिए भी अक्सर लोग इस चीज़ के प्रति एक जिज्ञासा उनकी होती है कि वो पितरों की सवारी अपने ऊपर लें। और कभी-कभी ऐसा भी देखा गया है कि पितर खुद भी सपने में आके इस बात की चीज़ जाहिर करते हैं कि वो सवार होना चाहते हैं किसी पर्टिकुलर मेंबर पे। अब मायने क्या रखता है कि ये सवारी क्यों आपको चाहिए? क्या आपको लोक कल्याण के लिए चाहिए? क्या आपको पैरानॉर्मल फील्ड में आना है? क्या आप अपने पितर को इस शरीर के माध्यम से सुख प्रदान करना चाहते हो, भोग का, रस का, सुगंध का, भोजन का? क्या आप अपने पितर से कनेक्टेड रहना चाहते हो कि वो हमेशा आपके साथ रहे? या आप यूँ कह लीजिए कि एक पितर की ख्वाहिश है मात्र वो पूरी करना चाहते हो? या आपको एक यूँ कह लीजिए अटैचमेंट है, ये कह लीजिए। तो अलग-अलग लोगों के रीजंस होते हैं। तो कितना ये सही है इस विषय में भी हम बात करेंगे। दोस्तों, पितरों की सवारी लेना कोई बहुत ही कॉमन चीज़ नहीं है, बहुत यूजुअल चीज़ नहीं है, ये बहुत ऐसी चीज़ नहीं है कि आप एक यूँ कह लीजिए दिनचर्या के तौर पे इसको ले सको। अगर आपको पितर की सवारी अपने ऊपर लेनी है, वो भी ऐसा नहीं है कि सभी मेंबर्स पे होगी, किसी एक पर्टिकुलर मेंबर इस चीज़ के लिए चुना जाएगा। कभी-कभी पितर भी खुद ही चुनते हैं कि उन्हें किसके ऊपर आना है, पर जिसके ऊपर भी उसे उन्हें आना है या आपको एक पर्टिकुलर, वो पितर कोई भी हो सकता है, आपके मदर हो सकती है, फादर हो सकते हैं, चाचा हो सकता है, भाई हो सकता है, बहन हो सकती है, it can be any deceased relative, कोई भी मृत परिजन आपका हो सकता है जो पितर रूप में इतना ज़्यादा एक्टिव है कि आप उसकी सवारी अपने ऊपर ले रहे हो। सवारी भी उसी पितर की अपने ऊपर ली जा सकती है जो इतना ज़्यादा एक्टिव हो, जो भौतिक दुनिया और पारलौकिक दुनिया के बीच के संबंध में दोनों जगह ही पूर्ण तौर पे एक्टिव हो। मतलब यूँ कह लीजिए, उसमें अगर बात की जाए परसेंटेजेस के हिसाब में तो भौतिक दुनिया पे उसका इंटरेस्ट ज़्यादा है, पारलौकिक दुनिया पे कम है एज़ कंपेयर टू दिस, तभी वो आपके शरीर पे भी पूरी तरीके से एक्टिव रह सकता है। अब अगेन बहुत चीज़ मैटर करती हैं, ये कोई बहुत आसान खेल नहीं है, ये बहुत ख़तरनाक भी हो सकते हैं, डेंजरस भी हो सकते हैं। अगर आप कुंवारे हो, पितर की सवारी अपने ऊपर ले रहे हो, तो आपकी बाद में अगर शादी होती है तो आपकी शादीशुदा ज़िंदगी ख़राब हो सकती है, उस पर नेगेटिव इफ़ेक्ट भी आ सकता है।
और ऐसा भी हो सकता है कि आप उसके साथ एडजस्ट करना सीख जाएं, क्योंकि ये एक आपकी नॉर्मल लाइफ नहीं रहेगी। आपकी ज़िंदगी में आपके एक पर्टिकुलर फैमिली मेम्बर जो कभी हुआ करते थे, अब वो जीवित रूप में आपके सामने नहीं है, बल्कि आपके shareer पे हैं। तो it is a really complicated thing कि एक shareer है, दो आत्माएं हैं, और ऐसा नहीं है कि आने के बाद वो आपके हिसाब से चलेंगे। बहुत हद तक लोग सोचते हैं कि ये बहुत छोटी सी चीज़ है, आत्मा जब हमारा मन आएगा जब सवाल पूछ लेंगे, जब हमारा मन आएगा तब हम चुप रहने को कह देंगे। ऐसा नहीं होता। एक बारी आपके ऊपर वो आना शुरू हो गए तो वो कभी भी आ सकते हैं। It can be any moment in twenty four hours. कभी भी उन कोई बात हो रही है, कोई भी चीज़ है, कोई भी चीज़ है, अगर देखो अच्छे वे में तो पॉजिटिव वे में हर कोई सोच के चलता है कि कोई आपदा हो रही है तो एकदम आके उन्होंने बता दिया, किसी की डेथ कॉज होने वाली, कुछ हादसा होने वाला है तो उन्होंने एकदम आके बता दिया, या कहीं पे कोई प्रॉब्लम हुई, क्या कारण है वो आके बता दिया। उसमें भी मैटर करता है कि कितनी उनकी हद है, कितनी उनकी शक्ति है आपकी मदद करने की। अब जो है क्या कहते हैं, लोक कल्याण की आप बात कर रहे हो, पैरानॉर्मल फील्ड में आ रहे हो, तो भी ये है कि क्या आपके पास इतना टाइम है कि आप लोगों को इतना वक्त दे सको? क्या आप अपनी निजी ज़िंदगी और इस तरीके की ज़िंदगी को दोनों को बैलेंस कर पाओगे? क्योंकि जिम्मेदारियां बहुत हो जाती हैं और जो पितर है उसकी अपनी आत्मा की अपनी वो है, वे ऑफ वर्किंग है। जैसा वो इंसान रहा है जीवित काल में, समझ लो वो पर्सनैलिटी आपके ऊपर डोमिनेट होगी ही होगी। अगर आप लोगों के जो है सोच नहीं मिलती थी जब वो जीवित थे आपके पितर, जो उनकी शारीरिक रूप से जब वो आपके सामने थे, तो जब अगर आपकी सोच नहीं मिलती थी, आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस थे, तो आपको कॉन्फ्लिक्ट झेलना पड़ सकता है। आप कहीं और चल रहे हो, वो आपको कहीं और चलाने का प्रयास करेगा पितर। उसके अलावा मैरिड लाइफ में भी कई दफ़ा पितर ऐसे होते हैं जो संकुचित दिमाग के होते हैं, या इस तरीके के काम जो होते हैं मैरिड लाइफ में तो इंसान सेक्स भी करेगा पर वो उस पितर को नहीं पसंद, तो उसमें हो सकता है कि आपका अपने ही पार्टनर से विमुखता होनी शुरू हो जाए, आप अपने ही वाइफ को हाथ ना लगाओ या उससे दूर होने लगो, या आपका मन ना करे, या आपको डर लगे, या आप जब इंजॉय करो तो हो सकता है आपकी पत्नी को वो पितर दिखाई देने लग जाए, या आपको महसूस हो कि वो खड़े हैं, तो उसमें डिस्कम्फर्ट होना शुरू हो जाएगा। आपकी मतलब जो प्राइवेसी है, जो पर्सनल लाइफ है, बेसिकली जो आपकी सोल की इंडिपेंडेंस है, आपका shareer है और आपकी आत्मा है, वो पूरी तरीके से प्राइवेसी ख़त्म होती चली जाती है, क्योंकि कोई और आत्मा भी हर वक्त आपके साथ है और वो भी आपके घर की है जो आपको जानती है, आप उसको जानते हो। तो बहुत कई दफ़ा लोगों की चीज़ें बिगड़ी हैं, लोगों की चीज़ें ख़राब हुई हैं, और कई दफ़ा पितर के साथ अगर कोई और स्पिरिट भी आ गई सवारी लेने के चक्कर में, या पितर आया और पितर आपके प्रति नेगेटिव हो चुका है, आपको ये बात नहीं पता, आपने उसको अपने शरीर पे ले लिया तो तो ये मान लीजिए कि इस बर्बादी लिखी है फिर, क्योंकि जो पितर आपके नेगेटिव होगा अगर आप उसको अपने शरीर पे ले रहे हो तो आपका कूड़ा ही करेगा, आपका काम ही बिगाड़ेगा, आपको बर्बाद ही करेगा। वहाँ पे फिर कोई भी तरीके की रिहाई दुआई नहीं होगी, क्योंकि आप खुद अपनी मर्जी से ले रहे हो। तो पहले ही इस बात को सोच विचार लें। बहुत लोग ये कहते हैं कि नहीं, हमें तो अपने पितर अपने ऊपर लेने हैं। बहुत लोगों को ये भ्रम है कि वो शायद उनके पितर ये बता देंगे कि खजाना कहाँ गड़ा है, अमीर कैसे होएंगे, या कौन सी चीज़ पता लग जाएगी, लॉटरी की टिकट पता लग जाएगी, या कोई हमें नुकसान पहुंचाने वाला है कौन। कुछ हद तक ही पितर भी मदद कर सकते हैं, वो भी एक आत्मा है, वो कोई बहुत बड़ी शक्ति नहीं है। हर आत्मा का एक दायरा होता है जहाँ तक वो मदद कर पाती है। और ये भी ज़रूरी नहीं कि पितर आपके शरीर पे आ गया तो वो लोक कल्याण कर ही पाएगा, कि वो कोई भी प्रेत रोगी आया उसको ठीक कर दे, वो कर ही पाएगा, ऐसा ही ज़रूरी नहीं है। अगर आत्मा साधारण है, उसके अंदर कोई अलौकिक शक्ति नहीं है, अगर उसने अपने जीवन काल में कोई ऐसे काम करे ही नहीं, स्पिरिचुअली अवेकन नहीं है, या कोई धार्मिक काम करे ही नहीं, उसके अंदर ये कैलिबर नहीं है सोल में कि वो किसी और को ठीक कर सके या बता सके, तो वो एक साधारण आत्मा है। आप बस सिंपली पोजेस्ड हो अपने ही घर के परिजन द्वारा। फिर आप किसी का इलाज करने निकलोगे तो ज़रूरी नहीं कि वो ठीक कर सके सामने वाले को। तो इस बहुत से लोग इस गलतफहमी में रहते हैं कि पितर हमारे शरीर पे आ गया तो लो जी हम बन गए पैरानॉर्मल एक्सपर्ट, हम मार को पता लग गया, हमें चीज़ें वो बता देगा, क्या वो है वो ठीक कर देगा। ऐसा नहीं होता। बहुत चीज़ें देखनी पड़ती हैं और आपको, आपके पास खुद भी शक्ति होनी चाहिए, साधना आपने इतनी की होनी चाहिए, इतनी पावर्स आपके पास होनी चाहिए जिससे आप खुद को प्रोटेक्ट कर सको, और आपकी खुद की एबिलिटीज़ होनी चाहिए, आपके अंदर खुद इंट्यूटिव और साइकिक एबिलिटीज़ होनी चाहिए कि आप इन चीज़ों को देख पाओ, इनको महसूस कर पाओ, इनसे कम्युनिकेट कर पाओ इंडिपेंडेंटली, I am saying. उसके बाद आप कोई एक्सटर्नल हेल्प ले रहे हो तो, और या अपने पितर की भी हेल्प ले रहे हो तो you know कि how to tackle them. अगर आपको स्पिरिट से टैकल करनी खुद से इंडिपेंडेंटली नहीं आई तो आप अपने ही पितर को नहीं टैकल कर पाओगे, उसकी सोल के भार को ही नहीं कंट्रोल कर पाओगे अपने ऊपर, लेने के देने पड़ जाएंगे। तो अगर शुरू से आपको पैरानॉर्मल एक्सपीरियंसेस नहीं हुए कभी भी, आपको इस हद तक एबिलिटी आपको नहीं लगता कि you have been blessed with this thing, तो आप खुद ज़बरदस्ती इसमें पाँव मत डालो। ये खेल नहीं है, ये मजाक नहीं है, ज़िंदगी दाव पे लग जाती है। मैंने बहुत केसेस देखे हैं जहाँ पे लोग अपनी मर्ज़ी से खुश होकर पितर अपने ऊपर लेते हैं और बाद में छः महीने साल दो साल में ही जब उनकी एस्थेसी करने लगता है पितर, फिर वो रोते हैं, जगह जगह जाते हैं, भाई अब इसको उतारो, और वो फिर उतरता नहीं है, वो कहता है फिर मुझे किसी और के शरीर पे बिठवाओ, मेरे को तो अब शरीर की आदत हो गई है, मेरे को तो शरीर चाहिए, और कोई घर का जना राजी नहीं होता।
फिर ज़बरदस्ती चुपचाप बेवकूफ़ बना के किसी के भी शरीर पे छोड़ते डोलते हैं गलत टोटके करके। तो ये सवाल बहुत दफ़ा मुझे लोग करते हैं कि प्लीज़ हमें पितर अपने शरीर पे उनकी सवारी लेनी है, हमें लोगों का भला करना है, हमें इस फील्ड में आना है। ये फील्ड बहुत अच्छी नहीं है, बहुत हाई फाई नहीं है, बहुत लुक्रेटिव नहीं है। ये एक ये भ्रम है आपको कि अगर आप सोच रहे हो कि बहुत अच्छी लाइन है, बहुत अच्छा वो है, जब आप इस लाइन में एक बारी घुस जाओगे तब आपको इसके खतरे पता लगेंगे, इसके डेंजर्स पता लगेंगे। आपके पास अगर खुद शक्ति नहीं है कोई सी भी तो गलत पचड़े में पड़ने वाली बात है। बाजी बाजी दफ़ा आप ऐसी स्पिरिट से एनकाउंटर करोगे जो आपसे भी ज़्यादा पावरफुल है, आपके पितर से भी ज़्यादा शक्तिशाली है। वहाँ क्षति पितर को भी पहुँच जाएगी, आपको भी पहुँच जाएगी। और उसमें भी अगर उस पितर ने भी आपको तंग करना शुरू कर दिया, आपकी पर्सनल लाइफ डिस्टर्ब करनी शुरू कर दी, सपोज ने कह दिया कि आप सेक्स नहीं करोगे, तो आपकी तो हो गई ज़िंदगी ख़राब। शादी भी कर ली, सेक्स नहीं कर सकते, पत्नी छोड़ जाएगी। या कोई लेडी है, उन्होंने अपने ऊपर लिया, पति हाथ लगाएगा, बीमारी पैदा कर देगा पितर, या तो पत्नी को या पति को, इन केस वो ऑब्जेक्ट करता है तो। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि किसको आप ले रहे हो। खासकर बहुत लोग होते हैं बिल्कुल अनजान पितर को ले लेते हैं, कह दिया जाता है ये आपकी, आपका पितर है, और आपने जीते जी कभी उनको देखा नहीं, कभी मिले नहीं, वहाँ और भी खतरा होता है। जहाँ जीवित रूप में आपने उस इंसान को देखा है तो आपको पता होता है ये इंसान कौन है, कैसा है, क्या इसका नेचर है, क्या टेम्परामेंट है। उसमें भी if you are ready to share your body, आप अपनी ज़िंदगी बांट रहे हो, ज़िंदगी का बंटवारा कर रहे हो, आपकी ज़िंदगी आपकी फिर अकेले की नहीं रहेगी। इस बात को आपको समझना होगा। आप अपने हिसाब से नहीं चला सकते पितर को, वो आपको अपने हिसाब से चलाएगा। और अगर इनकेस आपकी ट्यूनिंग नहीं बैठी तो उसको उतारने के लिए फिर आप इधर से उधर धक्के खाते रहोगे, पैसे बर्बाद करते रहोगे और परेशानी अलग रहेगी। फिर वो और रुष्ट हो जाएगा कि मुझे उतारना क्यों चाह रहे हैं। तो आपसे यही मैं कहूँगा कि आप पहले अपनी ज़िंदगी को एनालाइज करो कि ज़िंदगी में क्या करना चाहते हो, ज़िंदगी कैसे जीना चाहते हो। और it is not just some years game, ऐसी चीज़ नहीं है कि आपने कुछ साल किया फिर लाइन बदल ली। एक बारी आप इसमें घुस गए तो उससे निकलने की अगर आपको युक्ति नहीं पता, अगर आपको खुद नहीं पता कि कैसे किसी स्पिरिट को हटाया जाता है, कैसे बॉडी पे डाला जाता है, कैसे उतारा जाता है, अगर ये सब आपको नॉलेज नहीं है इन चीज़ों की, तो it will be really difficult for you कि आप उसको अपने ऊपर से उतार सकें। अगर उसको उतारने जाओगे वही दस को उठा लाएगा ताकि उसको उतारा ना जा सके। सवारी ली थी दूसरों का कल्याण करने के लिए, खुद प्रेत रोगी बन के बैठ जाओगे, किसी ना किसी के दरबार में फिर जाते रहना।
तो इसलिए नए नए चीज़ें नए नए खेल नए नए उटांग दिमाग में मत लाओ। चाहे मेरे को वयस्क लोग कांटेक्ट करते हैं कि रिटायर हो गए हैं, खाली बैठे हैं, हम सोच रहे हैं pitar ki sawari ले लें अपने ऊपर। कई लोग ऐसे हैं, किसी का आया हाउस वाइफ है वो, मैं दिन में खाली बैठी रहती हूँ, टीवी देख लेती हूँ, सो लेती हूँ, मैं कोई स्पिरिट अपने ऊपर ले लेती हूँ, मुझे बता देगी ये हो जाएगा वो हो जाएगा, कोई pitar ki sawari कर लेती हूँ। मतलब खाली बैठे, इट्स नॉट अ हॉबी, आप इसको खेल मजाक में मत लो कि एक आपने पार्ट टाइम जॉब कर लिया। यहाँ आपके शरीर और आपकी आत्मा की बात हो रही है। तो इसीलिए कहूँगा, if you are prepared for it, इसके प्रॉज एंड कॉन्स समझ लो। ये लाइनें बहुत खतरे की होती हैं। अगर आपने कभी कोई साधना नहीं की, कोई शक्तियाँ हासिल नहीं की, कोई आपके पास पावर्स नहीं है, तो इन चक्करों में मत पड़ो। आपसे यही कहूँगा। बाकी आपकी मर्जी है, आपकी अपनी ज़िंदगी, निजी ज़िंदगी, निजी फैसले हैं। मैं सिर्फ आपके वेलबींग के लिए आपको राय दे सकता हूँ। बाकी जो करना है वो आपने अपनी मर्ज़ी से करना है। क्या सही है क्या गलत है वो आपकी ज़िंदगी का आपका अपना फैसला है। तो I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और आप सजग रहेंगे, इस बात पे गौर करेंगे। सीधी सादी ज़िंदगी जी जिया करो दोस्तों, जिसमें कोई परेशानी ना हो और भगवान ना करे किसी को ये प्रेत रोग हो। मैं तो हमेशा ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूँ कि किसी को ये रोग ना हो। और जिनको है उनके जब हम केसेस सुनते हैं, देखते हैं, डील करते हैं, तो बहुत बुरा फील होता है कि किस तरीके से इंसान परेशान है। भौतिक दुनिया की परेशानियाँ अलग और ये परेशानियाँ अलग, और दोनों को ही जीना है। शारीरिक कष्ट को भी, झगड़ों को भी, पैसे की तंगी को भी, और इन दुष्ट आत्माओं के प्रकोप को भी। उसमें भी भगवान पे भरोसा रखते रहना हिम्मत चाहिए। कभी-कभी भगवान पे से भी लोगों का विश्वास उठ जाता है कि भूत प्रेतों का संकट भी है, शारीरिक कष्ट भी है, सामाजिक कष्ट भी है, घर वालों से भी झगड़ा है, फाइनेंशियली पैसे की तंगी भी है, सुख कोई है नहीं, फिर काहे किस काहे का भगवान, कहाँ है भगवान। इस तरीके से लोगों की हालत हो रही है। और अगर आप ठीक ठाक हो, आपके जीवन में कोई भूत प्रेत ब्यादा नहीं है, तो ज़बरदस्ती उड़ता तीर लेना, ज़बरदस्ती कुल्हाड़ी पे पैर मारना, ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी। बाकी आपकी मर्ज़ी है। तो I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो इसी तरह सुनते रहिए, प्यार देते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को ताकि आपको पारलौकिक और आध्यात्मिक दुनिया का ज्ञान मिलता रहे। अगर आप किसी भी नेगेटिविटी या भूत प्रेत ब्यादा से परेशान हैं तो आप मेरी dhuni मंगाइए, सुपर प्लैटिनम या सुपर स्पेशल एक्स्ट्रा घर में जलानी शुरू कीजिए, हर तरीके की नेगेटिविटी दूर होगी। दिवाली का वक्त चल रहा है, ऐसे में आपके दुश्मन टोने टोटके बहुत करेंगे आप पे, तो ऐसे में आप ज़रूर dhuni मंगाइए और जलाते रहिए। दुश्मन का नाम लेके जलाएंगे तो वो भी दूर होने लगेगा, टोने टोटके तो ख़त्म हो ही जाएंगे, भूत प्रेत ब्यादा का भी नाश होगा। आप मेरे द्वारा भी मंत्रित kawach या locket भी धारण कर सकते हैं, इससे सदैव आपकी रक्षा होगी।
मेरे द्वारा क्रिया वाले नारियल मंगवा के उनसे उतारा करके उस नारियल को जब हवन कुंड में जलाएंगे तो बड़े से बड़ा संकट आपके ऊपर से उतरेगा। आपको simply mobile number 8130331007 पे व्हाट्सएप मैसेज या Call करना होगा। डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। मैं हूं आपका दोस्त Pulkit mohan singla।